Okay, so welcome to the channel of Depth of biology. आज से हम कवर करेंगे NCR NCR मतलब NCERT कंप्लीट रिवीजन, ठीक है। और रिवीजन तभी होगा जब आपको चैप्टर पूरा क्लियर हो। तो जिसने चैप्टर देख लिया है मेरी वीडियो से उसके लिए तो ncr बहुत ईजी होने वाली है, और जिसने चैप्टर नहीं देखा है, आज हम सॉल्व करने वाले हैं living world की ncr। तो जिसने चैप्टर नहीं देखा है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके पहले चैप्टर देख लो, फिर ncr बहुत ईजी हो जाने वाली है आपको, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं ncr। अब देखो क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, ठीक है, और NCERT की हर लाइन इंपॉर्टेंट है, फिर भी NCERT में से कुछ स्पेसिफिक जगह से ही क्वेश्चन पुटअप होता है, ये बात तुम्हें भी पता है। अगर हर लाइन से क्वेश्चन पुटअप हो जाता तो पाँच छः हज़ार क्वेश्चन होते नीट में बायो बायो के, ठीक है। स्पेसिफिक जगह से क्वेश्चन पुटअप होता है तो मेरा टारगेट जो होता है उन स्पेसिफिक जगह को पकड़ना, ठीक है। तो मैंने जहाँ जहाँ स्टार लगा रखा है, जहाँ जहाँ एस लिखा हुआ है ना, ये तो आपको पढ़ के जाने ही जाने है। पढ़ना तो सब कुछ है, बेसिक अपना क्लियर होना चाहिए, पर इस चैप्टर से एक से दो क्वेश्चन आते हैं तो अपने को वो वो ध्यान रखना है जो कि मेनली और मोस्टली पूछे जाते हैं, ठीक है। ये जनरल आइडिया अपने को सारे होने चाहिए सारे क्वेश्चंस का, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि सारे क्वेश्चन छोड़ दिए और एसएस वाले पढ़ लिए, ये एसएस वाले तब पढ़ने हैं जब आप एंडिंग में जा रहे हो एग्जाम देने, ठीक है। तब आपको अगर चॉइस देखनी हो, डायरेक्ट रिवीजन करना हो, क्विक रिवीजन करना हो, तो एसएस वाले क्वेश्चन पढ़ना है। अब रही बात सर बार बार वीडियो ओपन करके थोड़ी ना देखेंगे आपके लेक्चर, तो भाई जिसको पीडीएफ की नीड है, मैंने इंस्टाग्राम की लिंक दे रखी है, वहाँ पे मेरे को मैसेज कर दे, मैं पीडीएफ शेयर कर दूंगा, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तुम पढ़ो बस। अब जैसे देख पहला क्वेश्चन क्या है, who was the Darwin of twenty century, ठीक है। अब जिसने मेरा लेक्चर देखा होगा उसको पता है अर्नेस्ट मेयर है, तो अभी भी बोल रहा हूँ जिसने लेक्चर नहीं देखा लेक्चर देख लो, अपन स्टार्ट कर रहे हैं। तो चल अपन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है in majority of higher animal and plant growth and reproduction are mutually exclusive event, ठीक है। क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं कि जो हायर एनिमल होते हैं, हायर प्लांट होते हैं, उनमें जो ग्रोथ और रिप्रोडक्शन होता है ना, वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स है। हाँ सर बिल्कुल सही बात है, हायर है तो रिप्रोडक्शन भी करेंगे, ग्रोथ भी करेंगे। तो ये NCERT की लाइन है, बिल्कुल सही लाइन है, कभी टिक द करेक्ट में आ जाए तो ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देखो, reproduction can be taken as defining characteristics. आज तो यूं ही खुश हो गए होंगे कि हमारा रिप्रोडक्शन जो है डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स है लिविंग ऑर्गेनिज्म का, पर क्यों? क्योंकि भैया बहुत सारे ऐसे हैं, there are many organism those can not reproduce, जिनकी किस्मत में तुम्हारी जैसे सुख नहीं है, ठीक है। मेरे तो है भैया, मैं तो होमो सेपियन सेपियन हूँ, अपना तुम जानो, ठीक। चल आगे चलते हैं। अब देखिए जो क्वेश्चन है मैं स्लाइड करता जा रहा हूँ, तो पोस्ट करके स्क्रीनशॉट ले ले, जिसको पीडीएफ की नीड है वो मेरे को डायरेक्ट मैसेज कर दे, इंस्टाग्राम की मैंने लिंक दे रखी है, ठीक है। आगे चलते हैं। देख क्वेश्चन लिखा हुआ है, the sum total of all biochemical reaction occurring in our body is called metabolism, ठीक है। मेटाबॉलिज्म का मतलब ही क्या होता है, the sum of all biochemical reaction takes place in our body, उसको हम क्या बोलेंगे, मेटाबॉलिज्म, ठीक। अब अगला क्वेश्चन देखो, what is the most obvious and technically complicated feature of all living organism. उसका आंसर है कॉन्शियसनेस, हमारी कॉन्शियसनेस, हमारी समझदारी, ठीक है, वही हमारा जो है कॉम्प्लिकेटेड फीचर है लिविंग ऑर्गेनिज्म का। तो ये बात ध्यान रखना, रट के जाना, क्योंकि ऑप्शन में क्या होगा, ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, कॉन्शियसनेस, मेटाबॉलिज्म, तो कंफ्यूज नहीं होना, ये ऑप्शन जो है कंफ्यूज कर देते हैं।
The patient is brain dead, ठीक है, ध्यान से सुनना question, the patient is brain dead and has no self consciousness, ठीक है, such patient are never come back to normal life, मतलब कॉन्शियसनेस भी नहीं है, नॉर्मल लाइफ में भी नहीं आ सकता, तो उसको हम क्या बोलें, वो फिर भी लिविंग ही कहलाएगा, ये बात ध्यान रखना। सर कैसा लिविंग कहलाएगा, जबकि उसका ब्रेन डेड हो गया, उसके पास सेल्फ कॉन्शियसनेस नहीं है, वो never come back to normal life, ठीक है, फिर भी आप उसे लिविंग कह रहे हो। अरे भाई कॉन्शियसनेस नहीं है पर कॉन्शियसनेस थी तो सही ना, उसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी तो चल रही है ना, वो जिंदा तो है ना। अभी कोई पेशेंट कोमा में है तो उसको क्या बोल देगा तू, डेड? डेड नहीं बोल सकता ना, उसको लिविंग बोलेंगे अपन, ठीक। अब जो नॉन स्टार क्वेश्चन है, ऐसा नहीं वो इंपॉर्टेंट नहीं है भाई, पढ़ के जाना। देखो जैसे affect reproduction in seasonal breeding both plant and animal, उसका आंसर है फोटो पीरियड, ठीक है। Photo period affects reproduction in seasonal breeders, ठीक है। सीजनल ब्रीडर्स वो होते हैं जैसे भैया गर्मी में जो ब्रीड कर रहे हैं, कुछ सर्दी में ब्रीड करते हैं, ब्रीड मतलब समझ रहे हो ना, रिप्रोडक्शन, ठीक है, कोइटस परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है, तो कुछ सर्दी में कर रहे हैं, कुछ गर्मी में कर रहे हैं, तो फोटो पीरियड डिपेंड करता है ना, ठीक है। सीजनल ब्रीडर्स वही होते हैं, अलग अलग टाइम पे अलग अलग, अपना अपने मन की बात है भाई, ठीक है। अब देखो अगला, अब देखिए सारे क्वेश्चन मैंने तेको लेक्चर में भी बता दिए, जैसे मैं एग्जांपल दे देता हूँ शुभम गुप्ता, तो मैंने तेको बताया था बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, उसमें मैंने बोला था पहला नाम जो है जनरिक नेम है, पीछे वाला जो है स्पेसिफिक एपिथेट है। सर फिर से प्रमोशन, भाई मेरा लेक्चर मेरा मन, ठीक है। अब देख आई सी बी एन की फुल फॉर्म भी मैंने बता दी थी, international code of botanical nomenclature. मैंने ये भी बताया था कितनी स्पीसीज जो है डिस्क्राइब है अभी तक, डिस्कवर्ड है अभी तक 1.7 से 1.8 मिलियन, ना बिलियन ना ट्रिलियन, मैं आंसर दे रहा हूँ मिलियन में, तुम भी आंसर दे के आना मिलियन में, ठीक है। ऐसा नहीं है बिलियन ट्रिलियन कराओ, ऑप्शन ऐसे ही आते हैं, ध्यान रखना। चलो आगे चलते हैं। आगे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एल्स्टियंस, जो एल्स्टियंस होती है ना ये डॉग की स्पीसीज होती है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, इसलिए याद रखना एल्स्टियन जो है डॉग स्पीसीज है। और क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा ये क्वेश्चन भी मैंने बताया था तेरे को, what are the basic of taxonomy, इसमें मैंने बताया था लेक्चर में, आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन, एफिनिटीज, ठीक है, ध्यान रखना। अब देख ये बात भी मैंने तेरे को बताई थी, स्पीसीज, जीनस, फैमिली, ऑर्डर, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ अगर अपन देखेंगे तो कॉमन कैरेक्टर स्पीसीज और जीनस में बहुत ज़्यादा होंगे, बहुत ज़्यादा सिमिलरिटीज होगी, ठीक है। तो वही क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है, genus comprises a group of related species, सही बात है, स्पीसीज के बाद ही जीनस है, तो genus comprises a group of related species which has more character in common in comparison to other genera, बिल्कुल सही बात है, पास में है तो कॉमन कैरेक्टर भी होगा और उसी से बना होगा, बिल्कुल ट्रू ऑप्शन है, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी आते हैं, ध्यान रखना है आपको, ठीक। अब देखो यहाँ पे लिखा हुआ है write the scientific name of human, potato, leopard, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है होमोसेपियन, पर एक्चुअल में अभी क्या है होमोसेपियन सेपियन, क्योंकि ये 2006 की एनसीईआरटी है तो यहाँ पे लिखा हुआ है होमोसेपियन, ठीक। पोटेटो को होता है सोलेनम ट्यूबरोसम, कैसे बोलोगे, सोलेनम ट्यूबरोसम, ठीक। और लियोपार्ड का ज़्यादा जनरली कोई पूछता नहीं है, फिर भी आपको याद रखना है पैंथेरा पैडस, ठीक।
आगे चलते हैं। अब देखो प्लांट मॉर्फोलॉजी का आप लेक्चर देख के आना, वहाँ पे मैंने सोलेनेसी, लिलिएसी, ब्रेसिकेसी, क्रूसीफेरी सारी फैमिली बता रखी है, ठीक है, प्लांट मॉर्फोलॉजी में, ठीक है। तो आपको बहुत हेल्प हो जाएगी, आपको ये सारे क्वेश्चन वहाँ से बन जाएंगे। ये पैटुइना, डटूरा, ये किससे बिलोंग करते हैं, ये सोलोनेसिव से बिलोंग करते हैं, तो ये सारे एग्जाम्पल मैंने वहाँ पे बता रखे हैं, अच्छे से टेबल समझा रखी है। प्लांट मॉर्फोलॉजी जरूर देख के जाना, बहुत इंपॉर्टेंट है। कम से कम पाँच से छः क्वेश्चन सीधे सीधे आते हैं नीट में, ठीक है, अपने लेक्चर से बाहर नहीं आएंगे। आगे चलते हैं। अब देखो ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, a group of individual organism with fundamental similarities, उसको हम क्या बोलेंगे, स्पीसीज, ठीक है। तो ये भी चार नंबर में पूछी जा चुकी है, a group of individual organism with fundamental similarities, उसको हम क्या बोलेंगे, स्पीसीज, ठीक। अब मैंने बोला था as we go higher from species to kingdom, तो क्या होता है, the number of common character decrease, ठीक है। ये मैंने तुम्हें बताया था, देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है, दे विल डिक्रीज, ठीक है, number of common character decrease. अब देखो fishes, amphibia, reptile, bird along with mammal constitute the next higher category called phylum, और या फिर बोल लो कोडेटा। तो ये एनिमल डाइवर्सिटी में आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा, फाइलम, कोडेटा, ठीक है, प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंटेरा, टीनोफोरा, वो डाइवर्सिटी में देखेंगे, एनिमल डाइवर्सिटी में। अब देखो आपको क्वेश्चन इस तरीके से भी दे सकता है, मान लो सीरीज दे दी और फिर आपको पूछा बीच में ब्लैंक करके कि यहाँ पर क्या है, ठीक है। तो आपको सीरीज याद है, species, genus, family, order, class, phylum, kingdom, तो फिर कुछ भी हाइड कर ले आपको आंसर आता है, ठीक है। आपको ये सीरीज ध्यान रख के जानी है, ठीक है, और ये भी ध्यान रखना है टॉप टू बॉटम जो है कॉमन कैरेक्टर डिक्रीज होता है, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पे कॉमन नेम है जो मैच करने के लिए दे रखे हैं, जैसे मेन का हो गया होमोसेपियन, ठीक है। हाउस फ्लाई, तो ये मस्का नहीं है, मुस्का है, ठीक है, मस्का मार लेना तो हाउस फ्लाई को ऐसे याद रख लेना, कोई दिक्कत नहीं मेरे को। मैंगो, एम से मैंगो, एम से मेंजी फेरा इंडिका, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। वीट, ट्राइटकम एस्टाइवम, ठीक है। तो ये चारों नाम इंपॉर्टेंट है, अलग अलग तरीके से अलग अलग जगह पर इनको यूज़ करके क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं वो, ठीक है। चल आगे चलते हैं आगे, हाँ हर्बेरियम, ठीक। तो herbarium is a store house of collected plant specimen that are dried, pressed and preserve on sheet. देखो ध्यान से सुन लेना, ड्राइड होते हैं, ठीक है, प्रेस्ड होते हैं, ठीक है। एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है हर्बेरियम का, क्योंकि क्या होता है कोई सा भी वर्ड घुमा देते हैं, फिर पूछ लेते हैं कि which of the following option is not correct, ठीक है, फिर आपको सारे सही लगते हैं, तो ध्यान से पढ़ के जाना, ड्राइड, प्रेस्ड और प्रिजर्व ऑन शीट। और इसकी साइज़ भी देख लो तुम, 11.5 से 16.5 तक, ठीक है। हर्बेरियम जो है क्विक रेफरल सिस्टम है टेक्सोनॉमिक स्टडी में, ठीक है। तो ये बात भी तुम्हें याद रखनी है, एनसीईआरटी की बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। हर्बेरियम जो है क्विक रेफरल सिस्टम है टेक्सोनॉमिक स्टडी में। और इंडियन बोटेनिकल गार्डन कहाँ पे है, नेशनल बोटेनिकल गार्डन कहाँ पे है, ये भी मैंने तुम्हें लेक्चर में बताया था, ठीक है। अब ये याद रखना कि पर्पस क्या है बोटेनिकल गार्डन का, ठीक है। बोटेनिकल गार्डन का पर्पस है आइडेंटिफिकेशन। क्या पर्पस है? उन एनिमल्स का आइडेंटिफाई करना, वो पर्पस है बोटेनिकल गार्डन का, ठीक। और जूलॉजिकल पार्क्स का क्या इंपॉर्टेंट है? जूलॉजिकल पार्क से इंपॉर्टेंट है learn about their food habit and behaviour of wild animal, ठीक है। उनके बिहेवियर को पहचानना, उनके खाने को देखना, वो क्या खाते हैं, कैसे रहते हैं, तो वो सब काम है जूलॉजिकल पार्क का, ठीक है। ये पार्क लिखा हुआ है, इसको करेक्ट कर लेना, पार्क आएगा यहाँ पे, ठीक।
चलो आगे चलते हैं। अब ये क्वेश्चन देख, in key a pair of contrasting character is called. Question में क्या है सर? पेयर है। पेयर में कौन रहते हैं सर? कपल रहते हैं, ठीक है, आंसर जाएगा कपलेट, ठीक है। तो in key a pair of contrasting character is called, ऐसे याद रख लेगा तू, कपलेट। अब देखो each statement in the couplet of key is called lead, ठीक है। तो भैया जो पेयर में उनको तो क्या बोल दिया, कपलेट, और कपलेट का हर स्टेटमेंट क्या होता है, लीड, ठीक है। ये कुछ क्वेश्चन है जो कभी-कभी आ जाते हैं, तो ये बाहर से नहीं आते, एनसीईआरटी से ही आते हैं, ठीक है, इसलिए पढ़ के जाना जरूरी होता है। अब देखिए अभी मैंने लेक्चर में बताया व्हाट डज मोनोग्राफ कंटेंट, तो information of any one taxon, ठीक। अब देख मैनुअल क्या है, useful for providing information for identification of name of species found in an area, ठीक है। तो मैनुअल बिल्कुल अलग है और मोनोग्राफ बिल्कुल अलग है। मोनोग्राफ क्या है, information of any one taxon, ठीक। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, बच्चे क्या होते हैं मैनुअल और मोनोग्राफ में कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। चल आगे चलते हैं। अब देख आगे पूछा गया है टू किंगडम सिस्टम किसने दिया था, सबको पता है कैरलस लीनियस ने दिया था। पर दिक्कत कहाँ थी, दिक्कत ये थी कि इसने यूकैरियोट और प्रोकैरियोट के बारे में नहीं बताया, यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर के बारे में नहीं बताया, फोटोसिंथेटिक नॉन फोटोसिंथेटिक के बारे में नहीं बताया। तो ये टू किंगडम सिस्टम की जो है डीमेरिट्स है, डीमेरिट्स मतलब ड्रॉबैक है, ठीक है। तो दिया किसने था, कैरलस लीनियस ने, ठीक। तो देखो ये हो गई आपकी living world की ncr। जिसको जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगता है वो उसे पढ़े, ठीक है। जिसे pdf की नीड है वो मेरे को मैसेज कर दे, और जिसे स्क्रीनशॉट लेना है वो स्क्रीनशॉट ले ले। मैंने वैसे ही धीरे धीरे स्लाइड की है पूरी वीडियो को, ठीक है। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you.